हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Gk track यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Ipl 2022 से संबंधित यानी कि Ipl की जो सभी 10 टीमें हैं तो उनके नए कप्तान कौन हैं और उनके मालिक और उनके मुख्य कोच कौन बने हैं, तो इन सभी से संबंधित प्रश्न हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है, आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, Ipl 2022 की नई टीम गुजरात टाइटंस के कप्तान कौन है? तो देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है कि इस बार Ipl में दो नई टीमें बनी हैं, गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपरजाइंट्स। तो जो गुजरात टाइटंस टीम है तो इसके कप्तान बने हैं हार्दिक पांड्या। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, गुजरात टाइटंस टीम के कप्तान है हार्दिक पांड्या। और देखिए, बात करें इस टीम के मुख्य कोच कौन है, तो गुजरात टाइटंस टीम के मुख्य कोच बने हैं आशीष नेहरा। और बात करें मालिक की, यानी कि इसके ओनर कौन है, तो सीबीसी कैपिटल पार्टनर्स इसकी मालिक है। यानी कि ये जो सीबीसी कैपिटल पार्टनर्स है ये एक लंदन की इन्वेस्टमेंट फर्म है जो कि गुजरात टाइटंस की मालिक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो है, Ipl 2022 की नई टीम लखनऊ सुपरजाइंट्स के कप्तान कौन है? तो देखिए, लखनऊ सुपरजाइंट्स भी ये Ipl की नई टीम बनी है, तो इसके कप्तान बने हैं केएल राहुल। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और देखिए, बात करें लखनऊ सुपरजाइंट्स के मुख्य कोच कौन बने हैं, तो एंडी फ्लावर बने हैं। और देखिए, बात करें इसके मालिक की, यानी कि इसकी ओनर कौन है लखनऊ सुपरजाइंट्स की, तो इसका मालिकाना हक आरपीएसजी ग्रुप के पास है। आरपीएसजी ग्रुप यानी कि आरपी संजीव गोयनका ग्रुप, जिसके चेयरमैन है संजीव गोयनका, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स टीम के नए कप्तान कौन बने? तो देखिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है, चेन्नई सुपर किंग्स टीम के नए कप्तान बने हैं रविंद्र जडेजा। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखिए, इनसे पहले महेंद्र सिंह धोनी थे, लेकिन अब Csk टीम के नए कप्तान बने हैं रविंद्र जडेजा। और देखिए, इस टीम के मुख्य कोच हैं स्टीफन फ्लेमिंग। और देखिए, बात करें इसके मालिक की यानी कि ओनर की, तो जो एन श्रीनिवासन है, इंडिया सीमेंट लिमिटेड के जो मालिक हैं, तो इसकी जो फ्रेंचाइजी है Chennai super Kings cricket limited, तो ये इसकी मालिक है, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर यानी कि Rcb टीम के नए कप्तान कौन बने? तो देखिए, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु टीम के नए कप्तान बने हैं फाफ डू प्लेसी। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए, इनसे पहले विराट कोहली थे, लेकिन अब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु टीम के नए कप्तान बन गए हैं फाफ डू प्लेसी। देखिए, इस टीम के मुख्य कोच हैं संजय बांगर। और बात करें इस टीम के मालिक यानी कि ओनर की, तो इस टीम का जो मालिकाना हक है यूनाइटेड स्पिरिट्स लिमिटेड के पास है। ये जो यूनाइटेड स्पिरिट्स लिमिटेड है ये एक भारतीय मादक पेय कंपनी, यानी कि ये शराब और बियर जैसी चीज़ें बनाती है। तो इस कंपनी की जो वर्तमान में सीईओ और एमडी हैं कौन है, तो हीना नागराजन है, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में कोलकाता नाइट राइडर्स यानी कि Kkr टीम के नए कप्तान कौन बने? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा श्रेयस अय्यर। तो देखिए श्रेयस अय्यर को Ipl 2022 में कोलकाता नाइट राइडर्स टीम का नया कप्तान बनाया गया है, याद रखना है। और देखिए इस टीम के मुख्य कोच हैं ब्रेंडन मैकुलम। और देखिए बात करें मालिक की, तो इस टीम के जो मालिक हैं रेड चिलीज एंटरटेनमेंट और मेहता ग्रुप है। देखिए रेड चिलीज एंटरटेनमेंट कंपनी के मालिक शाहरुख खान है और मेहता ग्रुप के मालिक जूही चावला और जय मेहता है, तो याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ipl 2022 में पंजाब किंग्स टीम के नए कप्तान कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मयंक अग्रवाल। तो देखिए मयंक अग्रवाल को Ipl 2022 में पंजाब किंग्स टीम का नया कप्तान बनाया गया है, तो याद रखना है। और देखिए इस टीम के मुख्य कोच हैं अनिल कुंबले। और बात करें मालिक की, तो इस टीम के कई सह मालिक हैं जैसे कि प्रीति जिंटा, मोहित बर्मन, नेस वाडिया और करण पॉल। तो ये इस टीम के मालिक हैं, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में राजस्थान रॉयल्स टीम के कप्तान कौन है? तो देखिए राजस्थान रॉयल्स टीम के कप्तान हैं संजू सैमसन, तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और इस टीम के मुख्य कोच हैं कुमार संगकारा। और बात करें राजस्थान रॉयल्स टीम के मालिक की, तो इस टीम के मालिक हैं मनोज बदाले और लचलान मर्डोक, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान कौन है? तो देखिए आप सभी जानते हैं दिल्ली कैपिटल्स टीम के कप्तान हैं ऋषभ पंत, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और इस टीम के मुख्य कोच हैं रिकी पोंटिंग। और बात करें मालिक की, तो दिल्ली कैपिटल्स का जो मालिकाना हक है जेएसडब्ल्यू ग्रुप और जेएमआर ग्रुप के पास है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में मुंबई इंडियंस टीम के कप्तान कौन है? तो देखिए आप सभी जानते हैं मुंबई इंडियंस टीम के कप्तान हैं रोहित शर्मा, जो कि भारतीय टीम के कप्तान भी हैं, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और देखिए इस टीम के मुख्य कोच हैं महेला जयवर्धने। और देखिए बात करें मालिक की, तो मुंबई इंडियंस टीम का मालिकाना हक रिलायंस इंडस्ट्रीज के पास है, जिसके मालिक मुकेश अंबानी है, तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 10 है, Ipl 2022 में सनराइजर्स हैदराबाद टीम के कप्तान कौन है? तो देखिए सनराइजर्स हैदराबाद टीम के कप्तान हैं केन विलियमसन, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और देखिए इस टीम के मुख्य कोच हैं ट्रेवर बेलिस। और बात करें मालिक की, तो इस टीम का मालिकाना हक सन ग्रुप के पास है, जिसके मालिक हैं कलानिधि मारन, तो याद रखना है। तो दोस्तों ये थी Ipl की 10 टीमें जिनके मैंने आपको कप्तान, मालिक और मुख्य कोच बताए। अब इसके अलावा कुछ और प्रश्न देख लें। क्वेश्चन नंबर 11 है, 2022 में Ipl का कौन सा संस्करण है? तो देखिए 2022 में ये Ipl का पंद्रहवा संस्करण है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और देखिए Ipl का पहला संस्करण 2008 में खेला गया था, जिसे राजस्थान रॉयल्स टीम ने जीता था, तो याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 में कितनी टीम खेलेंगी? तो जैसे कि आप सभी जानते हैं पहले Ipl में आठ टीमें खेला करती थी, लेकिन इस बार Ipl में दस टीमें खेलेंगी, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl की दो नई टीमें कौन सी बनी हैं? तो देखिए इस बार Ipl की दो नई टीमें बनी हैं, जिनके नाम है गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपर जायंट्स। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ए एवं बी दोनों। तो इन दोनों टीमों के नाम याद रखने हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 का टाइटल स्पॉन्सर कौन है? तो देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, Ipl 2022 का टाइटल स्पॉन्सर यानी कि मुख्य प्रायोजक कंपनी कौन सी बनी है? तो टाटा बनी है, यानी कि टाटा ग्रुप है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तो याद रखना है। और देखिए इसके अलावा बात करें Ipl 2022 की ऑफिशियल पार्टनर्स कंपनी कौन सी, यानी कि आधिकारिक भागीदारी कंपनी कौन कौन सी है? तो RuPay, Dream Eleven, Safari, Unacademy, CRED और अपस्टॉक्स। तो ये सभी Ipl 2022 की ऑफिशियल पार्टनर्स कंपनी है। और देखिए जो रुपे है ये इसी बार 2022 में इसकी ऑफिशियल पार्टनर्स बनी है, तो याद रखना है, रुपे महत्वपूर्ण है ये। और देखिए इसी के साथ Ipl 2022 की ऑफिशियल ऑन ग्राउंड पार्टनर बनी है स्विगी इंस्टा मार्ट। और ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर यानी कि आधिकारिक प्रसारणकर्ता कौन है? तो स्टार स्पोर्ट्स है। और इसी के साथ देखिए ऑफिशियल डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर है डिज्नी प्लस हॉटस्टार, और अंपायर पार्टनर है पेटीएम, और official static time out partner है सी एट। तो आपको ये सभी याद रखने, ये सभी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, Ipl 2022 ऑक्शन में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बिके? तो देखिए 2022 के Ipl ऑक्शन में सबसे महंगे खिलाड़ी बिके हैं ईशान किशन। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ईशान किशन किस टीम में है? तो ये मुंबई इंडियंस में है। तो इन्हें मुंबई इंडियंस ने पंद्रह करोड़ पच्चीस लाख रुपए में खरीदा है, याद रखना है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, 2021 में Ipl का चौदहवां संस्करण किस टीम ने जीता था? तो देखिए 2021 में जो Ipl खेला गया था तो इसे जीता था चेन्नई सुपर किंग्स ने। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चेन्नई सुपर किंग्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को हराकर Ipl का चौदहवां संस्करण जीता था, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, 2021 तक सबसे ज़्यादा बार Ipl किस टीम ने जीता है? तो देखिए 2021 तक सबसे ज़्यादा बार Ipl का खिताब जीता है मुंबई इंडियंस ने। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। मुंबई इंडियंस ने पाँच बार Ipl जीता है। अब देखिए कब कब जीता, तो 2013 में, 2015 में, 2017 में, 2019 और 2020 में जीता था। और इसी के साथ देखिए दूसरे स्थान पर चेन्नई सुपर किंग्स ने चेन्नई सुपर किंग्स ने चार बार Ipl जीता है, 2010, 2011, 2018 और 2021 में। तो याद रखना है।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया और आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।